Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक एंड बियॉन्ड आपको सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने देखना है तो उसके लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains में नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा quality educational content exclusively free of cost provide करने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन अच्छे से अच्छे तरीके से कर सकें और अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें, बट साथ ही साथ आपके सब्जेक्ट्स की अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, कंसेप्ट्स की अच्छी क्लैरिटी डेवलप हो और इन सब्जेक्ट्स वगैरह में आपका एक इंटरेस्ट जनरेट हो, जिसकी मदद से आप इसको आगे भी जो है फर्दर स्टडी करें, परस्यू करें, इनमें अच्छे करियर्स बनाएँ और अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें एंड देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना एक योगदान दें, आपका भी अपना एक कंट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं एंड इसी नोट पे हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज का जो अपना सेशन रहने वाला है इसमें हम लोग class 11th health and physical education की जो हमारी NCERT की किताब है, उस किताब का चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है Health Related Physical Fitness, इसके डिस्कशन को शुरू करेंगे। इसका introduction वगैरह जो है हम लोग आज के सेशन में देखने वाले हैं। physical fitness जिसका हेल्थ से लेना देना है, वैसे तो physical fitness का लेना देना हेल्थ से ही है, मगर हेल्थ रिलेटेड जो स्पेसिफिक physical fitness क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों रेलिवेंट है, क्यों इसके ऊपर जो है आपको रिलीजियसली ध्यान दिया देना ही चाहिए और इसके क्या-क्या आपके साइकोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल इम्पैक्ट्स एंड होते हैं, क्या इसके अलग-अलग एस्पेक्ट्स हैं, सारी चीज़ों के बारे में हम लोग आज के सेशन में बातचीत करेंगे। इंटरेस्टिंग सेशन रहे, रहेगा, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए ज्ञानवर्धक सेशन रहेगा, काफ़ी सारी नई-नई बातें हमको सीखने को मिलेंगी। So now without any further ado here we begin. चलें शुरू करते हैं इसका जो introduction है उसके साथ में। देखिए, एक बात जिससे कोई भी डिनाई नहीं कर सकता, एक बात जिसको सब आज की तारीख में एक्सेप्ट करते हैं और मानते हैं, वो ये है कि आपकी जो physical fitness है, शारीरिक तौर पर आप कितने ज़्यादा फिट हैं, ये physical fitness डायरेक्टली जो है किसी भी व्यक्ति की सेहत को इन्फ्लुएंस करती है। अब हम लोगों ने chapter number two and chapter number three में हेल्थ क्या होती है इसको डिफाइन किया था। हमने देखा था कि हेल्थ का मतलब सिर्फ इतना सा नहीं है कि आपको कोई बीमारी नहीं है। हेल्थ की जो डायमेंशंस हैं उसमें कई सारे आपके एस्पेक्ट्स आ जाते हैं, physical dimension, physiological, emotional, social, biological, हर तरीके की चीज़ें जो हैं कई सारे आपके अलग-अलग डायमेंशंस इसमें आते हैं। कई सारे तरीकों से आप जो है इसको डिफाइन करते हो और तब जाकर हेल्थ की पूरी एक डेफिनेशन बनती है। अब तो उसमें जो है physical fitness के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एम्फेसिस किया गया है, physical fitness जो है उसके रेलेवेंस को बहुत ज़्यादा जो है हाईलाइट किया गया है। तो इसमें आज की तारीख में कोई डाउट की बात है ही नहीं किसी भी तरह से कि physical fitness डायरेक्टली आप किसी भी व्यक्ति की जो हेल्थ वगैरह है उसको इन्फ्लुएंस करती है, किसी भी इंडिविजुअल की जो हेल्थ वगैरह है उसको उसके ऊपर उसका एक असर पड़ता है। So to keep our so to keep our self healthy, fitness session should be incorporated in our daily routine. Physical fitness is a state of health and wellbeing. If uh, it develops your capacity to perform better in sports, your job and day to day routine work. तो पॉइंट यह है कि क्योंकि फिजिकल एक्टिविटीज जो है वो आपकी हेल्थ को या physical fitness जो है वो आपकी हेल्थ को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करती है, इसलिए अपने आप को हेल्थी रखने के लिए physical fitness डेवलप करने के लिए जो अलग अलग सेशंस होते हैं, जिसमें कहीं में रनिंग करना है, कहीं में जॉगिंग करना है, कहीं में कार्डियो करना है, कईयों में आपको वेट्स उठाने हैं, कईयों में कुछ करना है, कुछ करना है, तो अलग अलग तरीके की जो चीज़ें होती हैं physical fitness के सेशंस में, इनको हमारे डेली रूटीन में इनकॉर्पोरेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आज की तारीख में। इससे होता यह है कि बेसिकली जब आपकी फिटनेस वगैरह ठीक रहती है तो आप शारीरिक तौर पर और मानसिक तौर पर जो है एक अच्छी वेलबींग की स्थिति में रहते हो। और शारीरिक तौर पर या मानसिक तौर पर जब आपका स्टेट जो है वो वेलबींग की स्थिति में है, हेल्थ की स्थिति में है, तो ऐसी कंडीशन में आप बेसिकली आपके जो एक्टिविटीज़ हैं, आपका जो जॉब है, जो भी काम आप करते हो उसमें अच्छे से अच्छा परफॉर्म करने की कैपेबिलिटी या कैपेसिटी जो है डेवलप करते हो। इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि दो लोग हैं, उनको ऑफिस में जाकर 10 से 5 तक काम करना है। अब एक व्यक्ति है जो 9 बजे सोकर उठता है और साढ़े नौ पौने दस तक जो है अपना रेगुलर आपका फ्रेशअप होकर नाश्ता वाश्ता करके वो काम करने चला जाता है। नींद वगैरह से वो पूरी तरह से निकला नहीं है, उसकी जागृति जो है पूरी तरह से अभी हुई नहीं है अच्छे से। वो अभी आप वो उठ तो गया मगर वो पूरी तरीके से वेक, वेकफुलनेस की स्थिति में नहीं है, आलस आ रहा है, जमाइयाँ ले रहा है, अभी भी वो जो है नींद के खुमार में है। तो कहीं ना कहीं वो अपना जो भी परफॉर्म परफॉर्मेंस वगैरह करना है, जो भी काम वगैरह करना है, उसको या तो वो जितना एक्सपेक्टेड है उसके आसपास लेवल पर ही करेगा, एवरेज लेवल पर करेगा, या फिर वो बिलो एवरेज लेवल पर करेगा। अब वो कोशिश में लगा होगा आलस वगैरह के चलते कि यार जल्दी जल्दी काम खत्म हो और मैं घर भागूँ और फिर जाके जो है बिस्तर पर गिर जाऊँ, बिस्तर पर लेट जाऊँ। तो एक तो इस तरीके की स्थिति है। अब इसी की जगह जो दूसरा व्यक्ति है जिसको दस बजे ऑफिस पहुंचना है, वो सात बजे से या छः बजे से उठा है, फ्रेशअप वगैरह होने के बाद में वो दौड़ने चला गया, एक्सरसाइज वगैरह करने चला गया, उसने अपने शरीर से अच्छा खासा पसीना बहाया है। और ये एक बड़ा कॉमन सा फैक्ट है, आप जितना पसीना बहाओगे आप तन से मन से उतना ज़्यादा अच्छा महसूस करते हो, अपने आप आपको अंदर से खुशी महसूस होती है। अब वो जो है बढ़िया एनर्जाइज्ड है, उसका जो एनर्जी लेवल है वो बहुत अच्छा है। आने के बाद में लंच तक जो है उसकी परफॉर्मेंस एकदम ही अलग लेवल पर है, वो एकदम ही जो है आपका अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर रहा है। लंच वगैरह के बाद थोड़ा सा दो पाँच मिनट दस मिनट का रेस्ट वगैरह करने के बाद में भी जो दिन भर की उसने जो सुबह से एक्सरसाइज वगैरह की थी उसके चलते उसे भारीपन नहीं लग रहा, उसको जो है उसका जो शरीर है उसका जो आपका इंटरनल ऑर्गन्स वगैरह है उनका भी अच्छा खासा वार्म अप हुआ था, तो वो बढ़िया काम कर रहे हैं, खाना अच्छे से पच रहा है और वो अपना काम वगैरह कर रहा है। इसी की जगह एक व्यक्ति जो नौ बजे सो के उठा था और दस बजे जैसे तैसे ऑफिस पहुंचा है, क्योंकि उसका जो बॉडी जो है वो सिर्फ बाहर से ही नहीं अंदर से भी जो है वो तैयार नहीं है काम के लिए, तो जैसे तैसे उसने अपना काम वाम लंच तक निपटाया। लंच के बाद और जो है पेट भरने के बाद में इंटरनल ऑर्गन्स भी जो है बिल्कुल जागृत नहीं है, बिल्कुल आपका जो है उनका वार्म अप नहीं हुआ है, तो वो भी अब जैसे तैसे थोड़ा थोड़ा खाना पचा रहे हैं, नींद आ रही है और काम नहीं हो रहा, वो अपनी नींद उड़ाने के लिए चाय पी रहा है। कुल मिलाकर वो अच्छे से अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा, वो बुरे आप कुल मिलाकर उससे जो है बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। उसी की जगह तो दूसरा व्यक्ति वो अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। और ये बात सिर्फ आपका ऑफिस वगैरह के ऊपर लागू नहीं होती, ये बात आपका हर तरीके के काम पे लागू होती है कि physical fitness आपको एक हेल्थ फिजिकली और मेंटली जो है आपको एक वेलबींग की स्थिति में लेकर जाती है। और इसके चलते आप जो भी काम वगैरह करते हैं, स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई लिखाई हो गया, जॉब्स हैं, जॉब पर हैं तो आपका जॉब हो गया या स्पोर्ट्स हो गया या फिर डे टू डे जो रूटीन्स वगैरह हैं उसको अच्छे से अच्छा परफॉर्म करने में कहीं ना कहीं वो आपकी मदद करते हैं। एक एग्जाम्पल स्पोर्ट्स से भी ले लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। विराट कोहली एक अच्छे बैट्समैन है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, मगर एक चीज़ जो कंपैरेटिवली जो दूसरे बैट्समैन वगैरह हैं उनके कंपैरिजन में उनको एक एज they देती है, वो है उनकी physical fitness. जहां पर इंसान एक या दो रन नहीं निकाल पा रहा, वो आदमी वहां पर तीन रन निकाल लेता है और कहीं ना कहीं यही जो है उसका स्कोर जैसे चलता रहा तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर प्रेशर उतना बनता नहीं है, वो रनिंग वगैरह कर कर जो है अपना रन बनाते रहते हैं, स्कोर बोर्ड को आगे बढ़ाते रहते हैं। तो अगर बाउंड्रीज नहीं भी आ रही हैं तो प्रेशर उतना ज़्यादा डेवलप नहीं होता और गेम आगे बढ़ता रहता है। फिटनेस क्योंकि बहुत अच्छी है तो जल्दी दौड़ लेते हैं, दौड़ लेते हैं, चपलता के साथ दौड़ लेते हैं, थकते नहीं है और इसके चलते जो है कहीं ना कहीं एक बैट्समैन के तौर पर उनको दूसरे बैट्समैन वगैरह के ऊपर थोड़ा सा एज है। अब इसी को आप कंपेयर कर लें आपके जो आज की तारीख में कैप्टन है उनके साथ में या किसी दूसरे प्लेयर के साथ में या दूसरे भी जो आपकी टीम्स के जो प्लेयर्स वगैरह हैं उनके साथ में, फिटनेस के लेवल पे कहीं ना कहीं वो कोहली से कमी है, कमतर ही पड़ते हैं और कहीं ना कहीं जो फिटनेस का लेवल है ये उनको एक एडवांटेज दे देता है। तो इससे अपने को एक बात समझ में आती है कि इसमें कोई शक नहीं रह जाता, इसमें कोई शुभा नहीं रह जाता, इसमें कोई डाउट नहीं रह जाता कि physical fitness आपकी परफॉर्मेंस, आपकी एफिशिएंसी को बढ़ा देती है। अगर आप मैन हैं तो आपको ही मैन बना देती है। कुल मिला के इसको इस तरीके से जो है याद रख सकते। तो इसमें अब कोई शक नहीं है कि physical fitness जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रेलेवेंट है। अब सवाल जो अगला पूछा जाएगा वो यह है कि physical fitness कैसे अटेन की जा सकती है, physical fitness कैसे अचीव की जा सकती है। तो देखिए, physical fitness अचीव करने के लिए तीन बातों के ऊपर आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। तीन बातें मैटर करती हैं, तीन बातें सबसे ज़्यादा रेलेवेंट हैं अगर आप physical fitness बनाना चाहते हैं। सबसे पहला तो आपको किस लेवल तक की physical fitness चाहिए उसके ऊपर मॉडरेट से लेके विगरस लेवल तक जो फिजिकल एक्टिविटीज़ वगैरह परफॉर्म की जाती हैं, एक तो वो हो गया। दूसरा आपकी जो बैलेंस डाइट होती है जो आपको लेना ज़रूरी है वो हो गया। और तीसरा आपके शरीर को प्रॉपर रिकवरी के लिए टाइम देना, वो एक इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। देखिए, क्योंकि शरीर एक मशीन है, बेसिकली शरीर एक मशीन की तरह है और किसी भी मशीन का अगर आप लगातार इस्तेमाल करते रहेंगे तो वो मशीन अच्छा काम करती रहेगी। अगर आप उसका इस्तेमाल करना बंद कर देंगे तो उसमें लग जाएगी जंग। ये बात हमारी ह्यूमन बॉडी पर भी लागू होती है। जितना आप शरीर से काम निकलवाते रहेंगे, जितनी मेहनत करवाते रहेंगे, वो उतना ठीक चलेगा, उतना बेटर रहेगा। तो physical fitness बनाने के लिए पहली चीज़ जिसकी ज़रूरत है वो ये है कि आपके शरीर से शारीरिक तौर पर काम करवाया जाए, शारीरिक तौर पर वेरियस तरीके की एक्टिविटीज़ करवाई जाएं, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको किस लेवल तक की physical fitness चाहिए। तो वो मॉडरेट से लेके विगरस लेवल तक की जो फिजिकल एक्टिविटीज़ वगैरह हैं आप करवा सकते हैं। अब साथ ही साथ अब ये सारी फिजिकल एक्टिविटी करने के लिए आपके शरीर को चाहिए शक्ति और ताकत, इसके लिए आपको प्रॉपर जो है बैलेंस डाइट लेना ज़रूरी है। इस प्रॉपर बैलेंस डाइट के साथ साथ एक चीज़ और ज़रूरी पड़ती है, जैसे मशीन में भी आपको वक्त वक्त पर ऑयलिंग करना पड़ती है, उसी तरह से आपके शरीर से भी अच्छी मेहनत कराने के बाद में आप इसको थोड़ा सा रेस्ट नहीं देंगे तो फिर ये अच्छे से काम नहीं करेगा। ये इसको अगर आप रेस्टिंग वगैरह नहीं करवाएंगे, रेस्टिंग एक तरीके से शरीर के लिए ऑयलिंग की तरह है, इसकी सही तरीके से ऑयलिंग नहीं करेंगे तो फिर ये अच्छे से काम नहीं करेगा। तो प्रॉपर इसकी रिकवरी करवाना एक तरीके से इसकी अच्छे से ऑयलिंग करने की तरह होता है। ये प्रॉपर रिकवरी वगैरह करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है ताकि अच्छे से अच्छा जो है काम कर सके, अच्छे से अच्छा जो है ये फंक्शन कर सके। तो रेगुलर प्लान फिटनेस एक्टिविटीज़ वगैरह होती हैं, जैसे कि आपकी वॉकिंग हो गई, जॉगिंग हो गई, साइकिलिंग हो गई, स्विमिंग हो गई, योगा हो गया, ये आपकी कहीं ना कहीं जो फिटनेस लेवल है एक इंडिविजुअल का बहुत अच्छे से बढ़ाती हैं, एक बढ़िया लेवल तक जो है इस फिटनेस एक्टिव फिटनेस लेवल को लेकर जाती हैं। उसके बाद में अच्छा खाना वगैरह खाकर जो है अपने शरीर को फिर से रिचार्ज करना और इतना आराम देना कि जो फिजिकल एक्टिविटीज़ आपने करी थी उसके चलते जो मसल्स के ऊपर स्ट्रेस वगैरह आया था उससे बाहर निकल कर आए। क्योंकि अगर आप स्ट्रेस वगैरह और सारी चीज़ों को रिलैक्स नहीं करेंगे, अगर आप अपने आप को अच्छी तरह से ईज नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं मसल रप्चर होने के और दूसरी चीज़ें होने की संभावनाएं रहती हैं और उसके चलते शरीर जो है कहीं ना कहीं उसको नुकसान होता है। तो ये भी एक और कहीं ना कहीं इंजरी वगैरह होने के चांसेस, मसल मसल फ्रैक्चर और इस तरीके की चीज़ें होने की समस्या बन जाती हैं। तो ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, तीन चीज़ें रेलेवेंट हैं जिसका ध्यान रखना रखा जाना चाहिए। पहले तो अच्छी खासी एक्सरसाइज, दूसरा अच्छा खाना, अच्छा भोजन, और तीसरा जितना हो सके उतना ज़्यादा ज़्यादा अपने शरीर को जो है रिलैक्स रिलैक्सेशन का टाइम देना, रिकवरी का टाइम देना। अब physical fitness जो है बेसिकली इसके पांच कंपोनेंट्स होते हैं। अगर हम लोग physical fitness को डिफाइन करना चाहें तो इसके कहीं ना कहीं पांच कंपोनेंट्स होते हैं, इनके बारे में थोड़ा बात करते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट होता है मस्कुलर स्ट्रेंथ, दूसरा होता है एंड्योरेंस, तीसरा होता है फ्लेक्सिबिलिटी, चौथा होता है बॉडी कंपोजिशन और पांचवा होता है कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस। ये पांचों एस्पेक्ट्स वगैरह में आपका शरीर किस तरीके से बिहेव कर रहा है, कितना आपकी मसल स्ट्रेंथ है, कितना आप एंड्योरेंस रखते हो, कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है, बॉडी का कंपोजिशन कैसा है, एंड लास्टली कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस कितना ज़्यादा है, उसके बेसिस पर डिसाइड होता है, डिटरमाइन होता है कि आपकी physical fitness का लेवल क्या है। तो ये पांचों जो आपके पैरामीटर्स हैं या जो पांचों कंपोनेंट्स वगैरह हैं, आप थोड़ा उसके बारे में बातचीत करेंगे। चलें देखते हैं इसे। तो कुल मिलाकर आप जब physical fitness की बात करते हैं, जब आप हेल्थ की बात करते हैं, तो ये पांच कंपोनेंट्स या पांच फैक्टर जो हैं आपकी पूरी physical fitness या हेल्थ को डिफाइन करते हैं। एक एक करके इस पूरे चैप्टर में हम लोगों को इनके बारे में बातचीत करनी है। सबसे पहले जिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट पे अपन लोग बातचीत करेंगे वो है मस्कुलर स्ट्रेंथ। हम लोग मस्कुलर स्ट्रेंथ क्या है इसको डिस्कस करेंगे। देखिए मस्कुलर स्ट्रेंथ जो है, अगर आप सिंपल भाषा में बोले हैं कि मसल्स की जो स्ट्रेंथ है उसकी बात यहाँ पे की जा रही है। इसका डायरेक्टली लेना देना जो है वो आपके शरीर में फोर्स प्रोड्यूस करने की क्षमता से होता है। आपका मस्कुलर स्ट्रेंथ जो है वो डिटरमाइन होता है या डिफाइन होता है इस बात से कि आपका शरीर किसी चीज़ को करने के लिए कितना फोर्स प्रोड्यूस कर सकता है।
और ये सिर्फ आपके स्पोर्ट्स वगैरह की बात नहीं है कि आपको स्पोर्ट्स वगैरह में मस्कुलर स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती है तो उसके लिए जो है अपने आप को फिटनेस ऐसी रखनी है कि मस्कुलर स्ट्रेंथ अच्छी डेवलप हो, मगर ये आपकी डे टू डे एक्टिविटीज़ वगैरह में भी जो है लागू होता है। आपके बॉडी का हर एक जो मूवमेंट वगैरह है वो कहीं ना कहीं मस्कुलर स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, या फिर आपका शरीर किसी पर्टिकुलर चीज़ को करने के लिए कितना आपका फोर्स वगैरह जनरेट कर सकता है उसके ऊपर जो है ये चीज़ डिपेंड करती है। आपकी बॉडी का जो मूवमेंट है वो इसीलिए पॉसिबल है क्योंकि यहाँ पर आपका या फिर आपकी जो बॉडी वगैरह है इसके पार्ट्स वगैरह का मूवमेंट जो है इसीलिए पॉसिबल है क्योंकि इनमें स्ट्रेंथ है और ये जो है अपने आप को फ्लेक्स कर सकते हैं। जैसे कि आपका कोई फिंगर वगैरह हो गई, उसको आपका मूव करना है या फिर आपका हाथ जो है उसको मूव करना है, किसी एक जगह से खड़े होकर दूसरी जगह जाना है, इन सारी चीज़ों में जो है आपको स्ट्रेंथ वगैरह की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हर एक मूवमेंट वगैरह के लिए आपकी बॉडी को कुछ ना कुछ फोर्स वगैरह जनरेट करना पड़ता है। अब इस बात को ज़्यादा अच्छे से आप इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर कोई व्यक्ति पैरालाइज्ड है, लेट्स उसकी पूरी की पूरी बॉडी पैरालाइज्ड है या उसके पैर पैरालाइज्ड है या हाथ पैरालाइज्ड है, कोई एक पोर्शन वगैरह उसका पैरालाइज्ड है, तो वो अपने बॉडी पार्ट्स को उस तरह से मूव नहीं कर पाएगा जिस तरह से आप मूव करते हैं। अगर एक व्यक्ति पैरालाइज्ड है, बेड पे पड़ा हुआ है और आप बोलो कि उठ जा भाई, तो वो नहीं उठ पाएगा क्योंकि उसके शरीर ने ये कैपेसिटी जो है वो खो दी है कि वो स्ट्रेंथ वगैरह प्रोड्यूस कर सके, वो फोर्स वगैरह जो है वो प्रोड्यूस कर सके अपने बॉडी के पार्ट्स वगैरह की मदद से। तो यहाँ पर हम लोग बेसिकली ये कह सकते हैं कि इसने अपनी मस्कुलर स्ट्रेंथ को या तो पूरी तरह से खो दिया है या कुछ मात्रा में खो दिया है। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं। एक बच्चा जो अभी अभी जन्मा है या जिसको जन्मे हुए भी कुछ वक्त ही हुआ है, ज़्यादा कुछ महीनों कुछ महीने पहले अगर वो जन्मा है, तो ये व्यक्ति, ये जो बच्चा है वो अभी अपने पैरों पे अपने आप खड़ा नहीं हो जाएगा और अपने आप चलना नहीं, चलना शुरू नहीं कर देगा क्योंकि अभी उसके पैरों में उतनी स्ट्रेंथ नहीं है, उसकी बॉडी में जो है उतनी स्ट्रेंथ नहीं है। तो कुछ वक्त जो है इसको भी लगेगा उतनी मस्कुलर स्ट्रेंथ डेवलप करने के लिए कि वो अपने पैरों पर खड़ा हो सके। तो कुल मिलाकर हम लोग एक बात यहाँ से कह सकते हैं कि आपकी बॉडी के हर एक मूवमेंट के लिए, for every movement of a body part और for moving body from one position to another, strength is required. आपकी बॉडी के किसी भी पार्ट के मूवमेंट की बात कर ली जाए, आपकी बॉडी को एक से दूसरी जगह मूव करने की बात कर ली जाए, उससे कोई मोशन या कोई एक्शन परफॉर्म करवाने की बात कर ली जाए, हर एक चीज के लिए स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है, स्ट्रेंथ रिक्वायर्ड होता है। Whenever we think about sports performance, the first thing which comes into our mind is the muscular strength. यही बात आपका स्पोर्ट्स की परफॉर्मेंस में भी लागू होती है कि जब भी अपन लोग स्पोर्ट्स में परफॉर्मेंस वगैरह की बात करते हैं किसी भी चीज को लेके, तो मस्कुलर स्ट्रेंथ अपने दिमाग में आती है। क्रिकेट का एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, एक आपका फास्ट बॉलर कितना ज्यादा फास्ट बॉल कर सकता है या फिर एक बैट्समैन कितनी ताकत से शॉट मार सकता है। कला और टाइमिंग बाकी सारी चीज़ें अपनी जगह है, मगर कहीं ना कहीं उनका मस्कुलर स्ट्रेंथ जो है वो भी यहाँ पर एक रोल अदा करता है। उनकी मस्कुलर स्ट्रेंथ वगैरह जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक फैक्टर होती है। नॉर्मली ये जो टर्म है इस्तेमाल जो किया जाता है मस्कुलर स्ट्रेंथ के लिए वो स्ट्रेंथ होता है। हम लोग जब भी स्ट्रेंथ की बात कर रहे होते हैं तो बेसिकली हम लोग जिस चीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं या जिस चीज़ के बारे में हम लोग बातचीत कर रहे हैं वो चीज़ होती है मस्कुलर स्ट्रेंथ। अब अगर हम लोग कई बार इनफैक्ट इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति से आप ये सवाल पूछोगे कि भैया तुम में ये काम करने की की क्षमता है या नहीं, या फिर तुम में ये काम करने का दम है या नहीं। तो वो कई बार नोइंगली या अनोइंगली वो अपनी मसल्स वगैरह फ्लेक्स करने लगता है व्यक्ति और बोलता है कि हाँ भैया मुझमें दम है और मैं काम कर सकता हूँ। अपने स्ट्रेंथ दिखाने के लिए कई बार लोग बाग अपने मसल्स वगैरह जो है फ्लेक्स करके बताते हैं। तो कहने का सेंस ये बनता है कि जब भी हम लोग मस्कुलर स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं, हम लोग बेसिकली जो नॉर्मल आपका जो कॉमनली जो इस्तेमाल होने वाला टर्म स्ट्रेंथ होता है उसकी बात कर रहे हैं, या फिर जब भी हम लोग स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं तो नॉर्मली जो इस्तेमाल होने वाला शब्द आपका जो नॉर्मली मस्कुलर स्ट्रेंथ जो है उसके बारे में बातचीत हो रही है। तो strength is normally understood as the ability of muscles और groups of muscles of an individual to exert force against the resistance. तो पॉइंट यह है कि हम लोग यहाँ से अगर बोलना चाहें, डिफाइन करना चाहें, तो स्ट्रेंथ को आप ऐसे डिफाइन कर सकते हैं या मस्कुलर स्ट्रेंथ को आप ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि अगर बॉडी में को किसी चीज के अगेंस्ट में काम करना है, किसी रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में काम करना है, तो कोई इंडिविजुअल व्यक्ति का शरीर या उसके शरीर का कोई मसल्स या ग्रुप ऑफ मसल्स कितना एक्शन जनरेट कर सकते हैं, कितना फोर्स जनरेट कर सकते हैं, उस कितना फोर्स जनरेट करने की एबिलिटी रखते हैं किसी रेजिस्टेंस, इंटरनल या एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में, वो चीज़ जो है उसकी बॉडी की इंडिविजुअल बॉडी की जो इंडिविजुअल जो व्यक्ति है उसकी बॉडी की मसल की स्ट्रेंथ कहलाती है या फिर मस्कुलर स्ट्रेंथ कहलाती है। जनरली जो शब्द इस्तेमाल होता है वो स्ट्रेंथ होता है, ना कि muscular strength. If we are talking about exerting force, then the question which comes in our mind is why do we want to exert force? For this we have to look into the nature of the sports activities. We try to act against the resistance. Now the resistance can be of two types. अब यहाँ पर एक सवाल उठा कि आप जो है कितना फोर्स वगैरह एक्सर्ट कर सकते हो, उसके बेसिस पर डिटरमाइन होगा आपकी मसल्स कितना फोर्स लगा सकती हैं कि आपकी मस्कुलर स्ट्रेंथ कितनी है। नेचुरल सवाल जो उठेगा वो यह है कि आखिर आपकी मसल्स को फोर्स लगाने की जरूरत पड़ क्या गई। अब अगर स्पोर्ट्स के रिस्पेक्ट में आप बात करोगे, एक तो यह है कि आपका शरीर एक बेसिक तरीके से काम कर रहा है, एक सर्टेन अमाउंट तक जो है वो आपका आपका फोर्स वगैरह जनरेट करता है उठने के लिए, बैठने के लिए, चलने के लिए, बोलने के लिए वगैरह वगैरह। एक आपको स्पोर्ट्स वगैरह में एडिशनल मात्रा में जो है आपके मसल्स वगैरह को डेवलप करने की ज़रूरत है, या फिर आपके शरीर को जो है एक सर्टेन लेवल तक की फिटनेस में लाना ज़रूरी है, क्यों? ताकि आप अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा जो है फोर्स लगा सको। तो नेचुरल सवाल उठता है कि आखिर आपको ये फोर्स जो है एक्सर्ट क्यों करना है, क्यों लगाना है। इसके लिए आपको स्पोर्ट्स एक्टिविटीज के नेचर को देखना पड़ेगा। जनरली स्पोर्ट्स एक्टिविटीज में को, कोई भी आपका जो स्पोर्ट्स का जो प्लेयर होता है वो किसी रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में काम कर रहा होता है, और ये रेजिस्टेंस जनरली दो तरीके का होता है। एक आपका इंटरनल रेजिस्टेंस होता है जो आपकी खुद के शरीर के चलते, आपकी खुद की बॉडी के इनर्शिया के चलते आता है, आपकी बॉडी के वेट के चलते आता है, और एक आपका एक्सटर्नल आपका जो है रेजिस्टेंस होता है जो आपके अपोनेंट के बॉडी वेट के चलते आता है। अब कुछ केसेस वगैरह में हम लोग ये देखते हैं कि we act against the resistance which we can not conquer and in some of the cases we have to overcome that resistance. तो कई बार अब आप ये देखते हो, ये पाते हो कि आपको बेसिकली जो काम करना है, जो भी एक्टिविटी आपको स्पोर्ट्स में या किसी भी चीज में करनी है, उसमें बेसिकली करना यह है कि आपको एक रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में जो है आपको काम करना है जिसको आसानी से कंकर नहीं किया जा सकता, और आपको इस तरीके से एक्ट करना है कि उसकी उसी पर्टिकुलर रेजिस्टेंस को जो है आप ओवरकम कर सकें। तो दोनों केसेस वगैरह में अब हमको जो है जरूरत पड़ेगी अपने मसल्स की, अपने मसल से हमको एक्टिविटी करना पड़ेगी, जो भी रेजिस्टेंस वगैरह है उसको ओवरकम करना पड़ेगा और ऑब्जेक्टिव को अचीव करना पड़ेगा। तो बेसिकली मस्कुलर स्ट्रेंथ को जो है हम लोग इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि the ability of the muscles और muscle groups of an individual to exert force on the resistance to, uh, to overcome uh, it or to act against it as per the demand of the sport activity. तो मस्कुलर स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन किया जाता है? किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के शरीर के कुछ मसल्स या इंडिविजुअल मसल्स या फिर ग्रुप ऑफ मसल्स के कॉम्बिनेशन uh, की मदद से फोर्स लगाने की वो क्षमता जिसकी मदद से या तो किसी रेजिस्टेंस को ओवरकम किया जा रहा है या उस रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में काम किया जा रहा है, ये ताकि कोई एक पर्टिकुलर एक्टिविटी वगैरह परफॉर्म की जाए, जो भी आपकी स्पोर्ट्स एक्टिविटी आपसे डिमांड कर रही है, उस चीज़ को जो है मस्कुलर स्ट्रेंथ बोला जाता है या मस्कुलर स्ट्रेंथ के रूप में डिफाइन किया जाता है। Moving further, we look at how the muscular strength ability is used according to the nature of the sports. We find that sometimes we need to apply force against the maximum resistance, but it is for shorter duration, and sometimes we need to apply the force for longer duration. Taking into account the nature of sports as far as strength abilities are concerned, we can divide the strength abilities into three parts. तो अब ये तो समझ में आ गया डेफिनेशन वगैरह देखकर कि मस्कुलर एक्टिविटीज या, या आपका जो स्पोर्ट्स एक्टिविटी है इसमें मस्कुलर स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है फोर्स लगाने के लिए। अब ये जो मस्कुलर एबिलिटी है, नेचर ऑफ द स्पोर्ट्स के अनुसार मस्कुलर एबिलिटी का कई बार आपको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ता है बहुत कम वक्त के लिए, कई बार बहुत कम इस्तेमाल करना पड़ता है बहुत ज़्यादा वक्त के लिए, कई बार आपको एक ऑप्टिमम इस्तेमाल करना पड़ता है कंसिस्टेंट टाइम ड्यूरेशन के लिए। तो डिपेंडिंग अपॉन कि आप किस तरीके की एक्टिविटीज़ वगैरह में, में इन्वॉल्व हो, कई बार आपको मैक्सिमम रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में फोर्स लगाना पड़ता है और पूरा फोर्स लगाना पड़ता है कुछ वक्त के लिए। कई बार आपको जो है लंबे ड्यूरेशन तक फोर्स लगाना पड़ता है, उतना फोर्स ना लगाना पड़ रहा हो मगर आपको लंबे ड्यूरेशन तक जो है फोर्स लगाना पड़ रहा है। आप डिपेंडिंग अपॉन कि आप किस तरीके का स्पोर्ट्स वगैरह में पार्टिसिपेट कर रहे हो, आपके स्पोर्ट्स का क्या नेचर वगैरह है, उसके ऊपर डिपेंड करता है आपकी स्ट्रेंथ की एबिलिटीज वगैरह, ठीक है जी। और इसी के बेसिस पर स्ट्रेंथ की एबिलिटीज वगैरह को तीन पार्ट्स में डिफाइन डिवाइड किया जाता है। उसमें से जो पहला पार्ट है वो है आपका मैक्सिमम स्ट्रेंथ, दूसरा है एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ और तीसरा है स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। मैक्सिमम स्ट्रेंथ के बारे में अब अपन लोगों ने बातचीत करनी है, चले देखते हैं इसे। तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ में जैसे अब आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, बेसिकली हम लोग बात किसके बारे में कर रहे हैं, हम लोग उस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं या फिर हम लोग उस एक्टिविटी के बारे में बात कर रहे हैं जिसमें आपको मसल्स को मैक्सिमम लिमिट तक जो है इस्तेमाल करना है, आपके मसल्स वगैरह से आपको जो एफर्ट लगाना है वो मैक्सिमम लिमिट तक लगाना है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि बेसिकली व्हेनेवर मसल और muscle group is able to generate the force with 100% effort by which we are able to tackle the maximum resistance in a single contraction, it is called maximum strength of an individual. मतलब ये कि देखिए कई कोई भी काम आपको करना है उसमें आपकी मसल्स एक बार कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, रिलैक्स करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, रिलैक्स करती हैं। जैसे अगर मैंने अपने हाथों से एक रस्सी को पकड़ के खींचना शुरू किया तो मेरे हाथ जो है इस तरह से बेंड होंगे, इस तरह से मुड़ेंगे, तो मेरी जो मसल्स वगैरह है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगी ताकि वो जनरेटेड जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ फोर्स जो है उतना जनरेट कर सकें रस्सी को खींचने के लिए, रस्सी से जो भी चीज बंधी हुई है उसको खींचने के लिए। तो पॉइंट यह है कि जब हम लोग कोई काम कर रहे हैं और वो काम करने के लिए हम लोगों ने एक ही बार जो है अपनी मसल्स को अगर कॉन्ट्रैक्ट किया, मगर उसमें हम लोगों ने उतना फोर्स जनरेट कर लिया जितना हमको जरूरत है हंड्रेड परसेंट एफर्ट देने के लिए, ताकि हमारे खिलाफ जो मैक्सिमम रेजिस्टेंस वगैरह है उसको अगर हम लोग टैकल कर सकें, तो ये किसी भी व्यक्ति की आपका मैक्सिमम स्ट्रेंथ कहलाती है किसी इंडिविजुअल की। एक पर्टिकुलर ब्लॉक है, वो एक रस्सी से बंधा हुआ है, वो आपको खींचना है और आपने अपने मसल्स वगैरह की मदद से उसको एक बार में जो है पकड़ के खींच लिया, एक बार में ही जो है आपने उसको पकड़ा और एक बार में ही इस एक्टिविटी को ऐसे करते हुए उस ब्लॉक को आपने खींच लिया। इसके लिए आपने मैक्सिमम एफर्ट लगाया है और एक ही बार में अगर ये काम हो जाता है तो उसके लिए जितना स्ट्रेंथ आपने जनरेट करी है वो मैक्सिमम स्ट्रेंथ कहलाती है। ठीक है जी। It is the ability which is of greater use in sports like weight lifting, throw events in athletics etcetera. अब ये एबिलिटी कहां काम आती है? ऐसी जगहों पर जहां पर आपको बहुत कम वक्त के लिए जो एफर्ट मारना पड़ता है, जैसे वेट लिफ्टिंग की बात कर ली जाए, वजन बहुत सारा उठाना है, पूरी ताकत लगानी है, मगर बहुत कम वक्त के लिए लगानी है। इस तरीके की एक्टिविटी वगैरह जो है, वेट लिफ्टिंग हो गई, या फिर आपके जो थ्रो इवेंट्स होते हैं जिसमें अपने को शॉर्ट पुट थ्रो करना होता है, या फिर जो आपका जो डिस्क वगैरह है वो उसको थ्रो, डिस्कस वगैरह में जो आपकी डिस्क है उसको थ्रो करना है, इस तरीके के इवेंट्स में आपको कम वक्त के लिए फोर्स लगाना है, मगर बहुत तेज फोर्स लगाना है, बहुत ज्यादा फोर्स लगाना है, एक ही बार आपको मसल वगैरह कॉन्ट्रैक्ट करने का मौका मिलेगा, तो ऐसी चीजों में जो है आपको हंड्रेड परसेंट स्ट्रेंथ की या मैक्सिमम स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है। दूसरा आता है explosive strength. In some of the books you may find uh, this with the name of elastic strength. It is the ability where both strength and speeds come into play. When the muscle or group of muscle contracts with high speed to overcome or to act against the resistance with 70% to 80% effort, then it is called explosive strength. There are se several examples where the explosive strength is required, such as jumping, sprinting or athletic boxing, etc. Athletics, boxing, etc. तो कई सारी किताबों में अब आपको जो एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ है इसको एक और नाम से जाना जाता है, ये नाम भी इस्तेमाल होता हुआ दिखेगा, और वो है इलास्टिक स्ट्रेंथ। तो चाहे आप इलास्टिक स्ट्रेंथ की बात कर रहे हो, चाहे एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ की बात कर रहे हो, बात एक ही चीज की हो रही है। ये बेसिकली स्ट्रेंथ, ये वो एबिलिटी है या स्ट्रेंथ का वो प्रकार है जिसमें हम लोग आपकी मसल्स की स्ट्रेंथ के साथ साथ जो है स्पीड को भी कंसिडरेशन में लेते हैं, या फिर जब आपको ताकत के साथ साथ में फुर्ती की भी जरूरत पड़ती है, या जो भी एक्शन या एक्ट आप कर रहे हो उसको बहुत तेजी के साथ में परफॉर्म करना होता है, तो उसके लिए जो है एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ वगैरह का वर्ड इस्तेमाल होता है। जब आपकी मसल्स या फिर ग्रुप ऑफ मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और बहुत तेजी से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इंपॉर्टेंट बात है, कॉन्ट्रैक्ट तो कर रहे हैं, अब एक बार में आप उसको आराम से भी खींच सकते हो किसी चीज को, और किसी चीज को बहुत तेजी से भी खींच सकते हो, तो आप आराम से खींच रहे हो या तेजी से खींच रहे हो उसके बेसिस पर डिटरमाइन हो जाएगा कि आप कौन सी स्ट्रेंथ की बात कर रहे हो।
और जब आप स्पीड से कर रहे हो तो बेसिकली या तो आप इलास्टिक स्ट्रेंथ या फिर एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ की बात कर रहे हो। तो जब आपका मसल या ग्रुप ऑफ मसल्स जो हैं बहुत तेजी से एक्ट करते हैं और अपनी आ, किसी भी रेजिस्टेंस को ओवरकम करने के लिए और अपने टोटल एफर्ट का सत्तर से अस्सी, अस्सी परसेंट के करीब इस्तेमाल करते हैं, मगर बहुत तेजी से करते हैं, तब हम लोग इस तरीके की स्ट्रेंथ को बोलते हैं एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ। इसके सबसे बढ़िया एग्जाम्पल्स जो हैं वो आपका जंपिंग के जितने इवेंट्स होते हैं, आपका हाई जंप हो गया, ट्रिपल जंप हो गया, स्प्रिंटिंग के जो इवेंट्स होते हैं, सौ आपको नौ से दस सेकंड दौड़ना है, सौ मीटर दौड़ना है, मगर वो पूरी ताकत से दौड़ना है, तो वहां पे एकदम से आपको स्ट्रेंथ की भी जरूरत है और स्पीड की भी जरूरत है। बॉक्सिंग हो गई, ताकत भी लगानी है, स्ट्रेंथ के साथ में भी जो पंच मारने हैं, एथलेटिक्स वगैरह हो गया, इस तरीके के जो आपके इवेंट्स वगैरह होते हैं इसमें आपको मैक्सिमम स्ट्रेंथ की जरूरत नहीं पड़ती, इसमें आपको एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है। तीसरा आता है आपका strength endurance. As it reflects from the name itself that it is related to the work done in work done work which is done for longer durations. It, uh, it is both strength as well as endurance which come into play, length as well as endurance which comes into play. In simple words, we can say that when our muscles or a group of muscles act against the resistance with 50% of to 60% effort or try to overcome the resistance for longer duration in spite of having fatigue, then it is called uh, that the individual is having strength endurance. तो स्ट्रेंथ एंड्योरेंस का मतलब क्या है, जैसे कि नाम से आपको समझ में आ रहा है, लंबे वक्त तक के लिए अगर आपकी मसल्स को कोई काम करना है तो वहां पर आपको स्ट्रेंथ एंड्योरेंस की जरूरत आ जाती है। तो यहां पर ना सिर्फ आपको शक्ति चाहिए मगर लंबे वक्त तक जो है आपको शक्ति को बना के रखना है, इसको आपको एग्जिस्टेंस में रखना है, तो ये चीज जो है वो कहलाती है आपका आ, ये चीज आपकी कहलाती है स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। दूसरे शब्दों में इसको हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि कोई मसल या ग्रुप ऑफ मसल जो है किसी रेजिस्टेंस के खिलाफ अपना पचास से साठ परसेंट तक एफर्ट जो है वो दे रही हैं, मगर एक लंबे वक्त तक के लिए इस एफर्ट को दे रही हैं, भले ही आपके शरीर में फटीग डेवलप हो रहा हो, आपका शरीर, आपकी मसल्स वगैरह जो है वो थक रही हैं, कॉन्ट्रैक्शन एक्सपेंशन लगातार चल रहा हो, तो ये चीज आपका स्ट्रेंथ एंड्योरेंस कहलाती है। एग्जाम्पल के लिए रनिंग, और रनिंग किस तरीके की रनिंग, मैराथन की रनिंग, चालीस बयालीस किलोमीटर दौड़ना है। अब यहां पर वो सौ मीटर वाला जो है हिसाब किताब नहीं है कि नौ दस सेकंड दौड़ के खत्म हो गई कहानी, अब यहां घंटों दौड़ना पड़ेगा, तो आराम आराम से जॉगिंग से थोड़ा सा ज्यादा तेज स्पीड में आप दौड़ रहे हो मगर लगातार दौड़ रहे हो, तो यहां पर आपको जिस चीज की जरूरत पड़ती है वो चीज आपकी स्ट्रेंथ एंड्योरेंस कहलाती है। इस बात का भी अपने को जो है ध्यान रखना है। तो जो स्पोर्ट्स वगैरह जिसमें इसका इस्तेमाल होता है, साइकिलिंग हो गई, स्विमिंग हो गई, क्रॉस कंट्री रनिंग हो गई, इस तरीके के इस तरीके के जो स्पोर्ट्स वगैरह है वहां पर आपको स्ट्रेंथ एंड्योरेंस की जरूरत पड़ती है। As we know that the strength depends upon the contraction of muscles and several other factors, so let us now have a look on the factors which play major role in the liberation of forces by the muscles. तो यहां तक अपन ने जो तीनों तरीके की स्ट्रेंथ पढ़ी है, इससे अपने को एक बात समझ में आ गई कि स्ट्रेंथ जो आपकी मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन हो गया, एक्सपेंशन हो गया, और जो अलग-अलग आप एफर्ट वगैरह मार रहे हैं उसके बेसिस पे कितना कॉन्ट्रैक्शन, कितना एक्सपेंशन, कितना स्पीड में कॉन्ट्रैक्शन एक्सपेंशन जो है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है आपका पूरा का पूरा जो परफॉर्मेंस वगैरह रहने वाला है उसमें। तो अब जो है हम लोग बेसिकली उन फैक्टर्स वगैरह के बारे में बातचीत करेंगे स्ट्रेंथ के अलावा, जो कहीं ना कहीं मसल्स वगैरह से फोर्स वगैरह को लिबरेट कराने में हेल्प करते हैं, या मसल्स वगैरह से फोर्स कितना ज़्यादा निकल कर आएगा या फिर कितना जो है आप परफॉर्मेंस वगैरह दोगे, जिन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है उनके बारे में बातचीत करेंगे। चलें देखते हैं सर। तो जो पहला फैक्टर आता है वो है न्यूरल कंट्रोल। देखिए कितना फोर्स मसल्स वगैरह जनरेट करने वाली हैं, कितना फोर्स या फिर कितनी जो स्ट्रेंथ है मसल्स जनरेट करेंगी, ये तीन मेजर फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो ये जो न्यूरल कंट्रोल का फैक्टर है इसमें भी कुछ आपके सब फैक्टर्स आते हैं। कितना फोर्स जनरेट होने वाला है ये कुछ आपके मेजर तीन मेजर फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। सबसे पहली चीज़ जिसके ऊपर डिपेंड करता है वो है कि कितनी जो है मोटर यूनिट्स इन्वॉल्व हैं जब आपके मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। मोटर यूनिट्स का मतलब क्या, न्यूरॉन्स वगैरह का पूरा का पूरा जो एक आपका चेन बना हुआ है, न्यूरॉन्स का पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर बना हुआ है जिसके तहत ब्रेन से कोई सिग्नल जो है किसी पर्टिकुलर ऑर्गन पर आता है कि आपने भाई ये काम करना है या फिर ये काम नहीं करना है, और फिर वो काम करने या ना करने के बाद में उस ऑर्गन से फिर ब्रेन तक ये सिग्नल जाता है कि आपने जिस तरीके का सिग्नल भेजा था उसके करस्पॉन्डिंगली ये वाला जो काम है वो कर दिया गया है। तो न्यूरल कंट्रोल में जो मसल्स वगैरह कितना फोर्स जनरेट करने वाली हैं वो जिन तीन फैक्टर्स में से डिपेंड करता है, तीन फैक्टर्स पे जिन पे डिपेंड करता है, उनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है या फिर जो पहला फैक्टर आता है वो है कि कितनी आपकी मोटर यूनिट्स इन्वॉल्व हैं जब आपकी मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, आपकी मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं तब उसमें कितनी यूनिट्स वगैरह जो हैं आपकी मोटर यूनिट्स इन्वॉल्व है, कितना आपके न्यूरॉन्स वगैरह जो हैं इस पूरे खेल में शामिल होंगे। जितना ज़्यादा नंबर ऑफ मोटर यूनिट्स इसमें शामिल होंगी उतनी ज़्यादा मात्रा में जो है आप फोर्स वगैरह जनरेट कर पाएंगे। जितनी ज़्यादा मात्रा में आपका मोटर मूवमेंट होगा उतनी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे फोर्स वगैरह जनरेट हो पाएगा। दूसरा, आपकी जो मोटर यूनिट्स का साइज है जो इन्वॉल्व है वो कित, वो कितना ज़्यादा रहने वाला है, वो कितना है जब जो कॉन्ट्रैक्शन में इन्वॉल्व है, जो मोटर यूनिट्स आपकी कॉन्ट्रैक्शन में, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में इन्वॉल्व है, उनकी उनका साइज कितना है। जितना ज़्यादा आपका साइज होगा उतनी या उतना ज़्यादा जो है आपका फोर्स वगैरह जनरेट होने वाला है। जितना ज़्यादा आपका साइज होगा उतना बेटर तरीके से आपका जो फोर्स वगैरह फोर्स वगैरह का डिस्ट्रीब्यूशन होना है या फोर्स वगैरह के जनरेशन के लिए जो आपके हर एक यूनिट का इस्तेमाल होना है कॉन्ट्रैक्शन में वो बेटर होगा और उतना ज़्यादा जो है आप जनरेट कर पाएंगे, आपका उतना ज़्यादा जो है फोर्स आप जनरेट कर पाएंगे। और तीसरा है intensity of nerve impulse. If the intensity of nerve impulse is faster then also the force generated by the muscle will be higher. मतलब ये कि जितना ज़्यादा आपका तेजी के साथ में इंपल्स वगैरह जो है वो आ रहा है सिग्नल का, यानी कि जितना तेजी से दिमाग जो है वो सिग्नल दे पा रहा है आपकी मसल को कोई काम करने के लिए, और जितना तेजी के साथ में मसल उस पर्टिकुलर सिग्नल के रिस्पेक्ट में करस्पॉन्ड कर पा रही है और वो काम या वो जो भी आ, काम वगैरह करना है, जो भी फोर्स वगैरह जनरेट करना है वो जनरेट कर पा रही है, उतना जल्दी उतना ज्यादा जो है वो फोर्स जनरेट कर पाएगी जितना जल्दी वो उस पर्टिकुलर चीज के प्रति रिस्पॉन्ड कर सकती है। तो इंटेंसिटी जो है वो भी डिपेंड करती है। तो न्यूरल कंट्रोल जो पहला फैक्टर है, जो जिन फैक्टर्स की हम लोग बातचीत कर रहे थे कि जो कॉन्ट्रैक्शन होने पर मसल के जो स्ट्रेंथ डेवलप होती है जो कई सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, उसमें से जो पहला फैक्टर है न्यूरल कंट्रोल, उसके तीन सब फैक्टर्स पर यह चीज डिपेंड करती है कि कितनी आपकी मोटर यूनिट्स इन्वॉल्व है जब आपकी मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, जब वर्क वगैरह परफॉर्म किया जा रहा है। दूसरी चीज इनका साइज कितना है, और तीसरा कितनी इंटेंसिटी के साथ में जो है इंपल्स वगैरह आ रही है, कितनी इंटेंसिटी के साथ में दिमाग से सिग्नल आ रहा है, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। चलें अगला जो है वो है मसल क्रॉस सेक्शन। अब ये एक बहुत क्लियर बात है, ये सबको पता है, ये बहुत मतलब एक एक्सेप्टेड फैक्ट है, it is a well known fact कि जो लिबरेशन होता है फोर्स का वो लार्जली आपकी मसल्स के साइज पर डिपेंड करता है। आपकी मसल्स से, आपकी बॉडी से कितना फोर्स जनरेट होने वाला है ये काफी हद तक जो है आपकी मसल्स के साइज पर डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा लेट से अगर आप वर्कआउट वगैरह करेंगे और आपका लेट से यहाँ की मसल्स वगैरह डेवलप हो गए तो उसकी मदद से आप कंपैरेटिवली जब ये मसल्स डेवलप नहीं हुए थे तब की अपेक्षा आप ज़्यादा मात्रा में जो है फोर्स जनरेट कर पाएंगे, क्योंकि मसल्स का साइज जो है वो बढ़ गया है, मसल्स का जो साइज है वो डेवलप हो गया। तो ये एक वेल नोन फैक्ट है, it's an acceptable fact कि भाई सब जानते हैं जितना ज़्यादा फोर्स वगैरह आप जनरेट करने वाले हो वो लार्जली आपका जो पहला फैक्टर गया है नर्व कंट्रोल का या न्यूरो न्यूरोलॉजिकल कंट्रोल का, उसके अलावा जिस बात पर डिपेंड करता है वो ये भी है कि आपकी मसल्स का साइज कितना है। तो मसल्स का साइज जितना ज्यादा होगा फोर्स उतना ज्यादा जनरेट होगा, ये भी अपने को जो है पता है। तो मसल्स का साइज और मस्कुलर क्रॉस सेक्शन कितना रहने वाला है उस पर भी काफी हद तक ये बात डिपेंड करती है। ज्यादा जो है आपका क्रॉस सेक्शन है, ज्यादा जो है आपका साइज है, तो फिर वो ज्यादा मात्रा में फोर्स वगैरह जनरेट कर पाएंगे। तीसरा है muscle fibre. Muscles are made up of two types of fibre, one is fast twitch fibre that is white fibre and another is slow slow twitch fibre that is red fibre. तो मसल्स का जो फाइबर है उसका भी काफी हद तक एक रोल अदा, उसका भी जो है काफी हद तक एक रोल होता है। आपका जो पूरा का पूरा ये प्रोसेस वगैरह होगी कॉन्ट्रैक्शन वगैरह की और उसके तहत जो फोर्स जनरेट होगा उसमें मसल्स भी जो है इंपॉर्टेंट, उनका मसल्स का जो फाइबर है वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। अब मसल का जो फाइबर होता है ये दो तरीके के फाइबर से बन, मिलकर बना हुआ है। एक आपका व्हाइट फाइबर होता है और एक होता है रेड फाइबर। व्हाइट जो फाइबर है इसको हम लोग कई बार आपका फास्ट ट्विच फाइबर भी कहते हैं और जो रेड फाइबर है इसको हम लोग कई बार स्लो ट्विच फाइबर भी कहते हैं। अब ये जो व्हाइट वाला फाइबर है, एक तो ये कि दोनों के दोनों जो आपके फाइबर्स हैं, पहली बात कि आपका व्हाइट वाला फाइबर हो चाहे रेड वाला फाइबर हो, वो किसी भी मसल में एक सर्टेन क्वांटिटी में, एक सर्टेन प्रोपोर्शन में डिपेंड, वो सर्टेन क्वांटिटी में या सर्टेन प्रोपोर्शन में प्रेजेंट रहते हैं। The quality of the muscles, the quality of the muscles depend upon the proportion of the fibres in the particular muscle. If the fast twitch fibre are more in ratio then the muscle will contract faster and generate more force. तो एक चीज तो ये कि दो तरीके के फाइबर से मिलकर मसल बनी हुई है। अब कि, किस पर्टिकुलर आप, आपकी जो मसल्स होती हैं दोनों, हर एक मसल में ये फाइबर जो हैं कुछ प्रपोर्शन में आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब आपकी जो मसल की क्वालिटी है वो इसी बात पे डिपेंड करती है कि दोनों का जो प्रपोर्शन है वो कितना अच्छा है। अगर एक का प्रपोर्शन ज्यादा है दूसरे का कम है तो फिर हम लोग कहेंगे कि मसल की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। अगर दोनों का प्रपोर्शन जो है वो ठीक ठीक है, ऑलमोस्ट बराबर है, तब हम लोग कहेंगे कि मसल की जो क्वालिटी है बढ़िया है। अगर फास्ट ट्विच फाइबर जो है वो रेशो में ज्यादा है, यानी कि हम लोग इस तरह से कह सकते हैं कि अगर आपका जो व्हाइट वाला फाइबर है मसल में अगर वो ज़्यादा रेशो में है तो ऐसी कंडीशन में आपकी जो मसल्स हैं वो ज़्यादा जल्दी कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो है वो फोर्स जनरेट कर सकती हैं। ये बात अपने को याद रखनी है कि फास्ट ट्विच फाइबर अगर ज़्यादा मात्रा में है, ज़्यादा रेशो में है, तो मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा जल्दी होगा और वो ज़्यादा मात्रा में फोर्स जनरेट कर सकती हैं। इस तरीके की जो मसल्स, ये जो आपका फाइबर होता है व्हाइट कलर का, ये, ये या फिर जो आपका फास्ट ट्विच फाइबर होता है, इसमें एनारोबिक कैपेसिटी होती है। मतलब ये कि अगर ऑक्सीजन नहीं भी आ रहा है तो भी ये अपना वर्क वगैरह परफॉर्म कर सकता है, इसमें जो भी आपकी एक्टिव केमिकल रिएक्शंस वगैरह चल रही हैं वो चल सकती हैं। तो इसके चलते ये ज्यादा से ज्यादा मात्रा में जो है आपका फोर्स वगैरह जनरेट कर सकता है। अब इसके बाद जो दूसरा आपका फाइबर होता है वो होता है स्लो ट्विच फाइबर या फिर red fibre. Slow twitch fibre या फिर रेड स्लो ट्विच फाइबर या फिर रेड फाइबर जो होता है वो उतना ज्यादा फोर्स जनरेट नहीं करता फास्ट ट्विच फाइबर के कंपैरिजन में। तो उसका मतलब ये कि वो वाली मसल जिसमें आपके फास्ट ट्विच फाइबर या फिर रेड फाइबर ज्यादा मात्रा में होंगे, उन फाइबर्स वगैरह वाली मसल्स में आपको ज्यादा मात्रा में जो है एनर्जी, ज्यादा मात्रा में फोर्स वगैरह का जनरेशन समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि उसमें एनारोबिक कैपेसिटी ज्यादा होती है। अगली चीज आती है एनर्जी सप्लाई। आपकी मसल्स वगैरह भाई काम तो तभी करेंगी जब उनमें आपकी बॉडी जो है वो एनर्जी सप्लाई करेगी। अगर मसल्स बढ़िया हैं, बड़े हैं, विकसित हैं, मगर उसके बाद भी अगर बॉडी एनर्जी सप्लाई नहीं कर रही तो आपका शरीर क्या कर लेगा? तो मसल्स में एनर्जी की सप्लाई जो है वो भी मैटर करती है। मसल्स को इनकी जो एनर्जी है ये मिलती है एटीपी के के ब्रेकडाउन से। एटीपी और सीपी करके आपके दो सब्सटेंसेस होते हैं। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एड, एडनोसाइन ट्राइफॉस्फेट और सीपी का फुल फॉर्म होता है क्रिएटाइन फॉस्फेट। तो एडनोसाइन ट्राइफॉस्फेट और क्रिएटाइन फॉस्फेट जो है एटीपी और सीपी, इनका ब्रेकडाउन होता है, ये मसल्स में स्टोर्ड रहते हैं और इनका ब्रेकडाउन होता है। इनके ब्रेकडाउन से फिर जो है एनर्जी जनरेट होती है और उस एनर्जी का इस्तेमाल कर कर मसल्स वगैरह फिर कोई एक्शन या फिर कोई वर्क वगैरह परफॉर्म करती हैं, जिसके नतीजे में फोर्स वगैरह जनरेट होता है। तो कितनी मात्रा में एटीपी और कितनी मात्रा में सीपी जो है आपकी मसल्स में स्टोर्ड है, वो उसके बेसिस पे डिपेंड करता है कि आपकी मस्कुलर एक्टिविटीज वगैरह जो है वो कितनी ज्यादा रहने वाली हैं और कितनी मात्रा में जो है मसल्स के पास में कोई काम करने के लिए एनर्जी वगैरह रहने वाली है। जितनी ज्यादा मात्रा में एटीपी रहेगी, जितनी ज्यादा मात्रा में सीपी आपकी मसल्स में स्टोर्ड रहेगा, उतनी ज्यादा मात्रा में इनका ब्रेकडाउन होगा और उतनी ज्यादा मात्रा में जो है मसल्स के पास में एनर्जी रहेगी कोई भी काम वगैरह करने के लिए। और अगर इनकी वैल्यू, इनकी वॉल्यूम कम है, इनका इनका स्टोरेज कम है, तो फिर उसके उसी प्रोपोर्शन में जो है आपको उतनी ज्यादा एनर्जी वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगी। लास्ट चीज जिसका बहुत इंपॉर्टेंट असर जो है आपको देखने के लिए मिलता है वो है साइकोलॉजिकल फैक्टर। अगर आपके अंदर ये सारी की सारी चीजें हैं, जितने फैक्टर्स अभी हमने डिस्कस किया, आपका न्यूरल कंट्रोल भी अच्छा है, आपका मसल क्रॉस सेक्शन भी अच्छा है, मसल फाइबर भी बढ़िया है, एनर्जी सप्लाई भी बढ़िया चल रही है, मगर उसके बाद भी अगर साइकोलॉजिकल फैक्टर्स आपके फेवर में नहीं है तो कहीं ना कहीं आप उतना ज्यादा फोर्स जनरेट नहीं कर पाएंगे। और अगर इनमें से कोई चीज उतनी ज्यादा अच्छी नहीं भी है मगर साइकोलॉजिकल फैक्टर्स अगर आपके फेवर में है तो कहीं ना कहीं आप बहुत ज्यादा मात्रा में जो है एनर्जी वगैरह जनरेट कर लेंगे।
कई सारी सिचुएशंस में आपके साइकोलॉजिकल फैक्टर जो हैं ये बहुत ज़्यादा अच्छे से कंट्रीब्यूट करते हैं आपके मसल्स का ज़्यादा फोर्सफुल कॉन्ट्रैक्शन वगैरह जो है वो अकर करवाने में। जैसे कि अगर आपको गुस्सा आ गया, अगर आपके अंदर एग्रेशन आ गया, अगर आप मोटिवेटेड हैं, तो ऐसी कंडीशन ये जो है ये बहुत क्रूशियल रोल अदा करते हैं। ये कंडीशंस में अगर आप हैं तो मसल्स वगैरह जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग नर्व इंपल्स जनरेट करती हैं और इसके चलते आपके अंदर जो है ज़्यादा मात्रा में मोटर यूनिट्स वगैरह डेवलप होंगी, ज़्यादा मात्रा में जो है आपका मसल्स वगैरह के जो फास्ट ट्विच फाइबर्स हैं ये ज़्यादा मात्रा में जो है आपका कॉन्ट्रैक्शन वगैरह शो करेंगे, एनारोबिक एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ जाएगी, एटीपी और सीपी का ब्रेकडाउन ज़्यादा होने लगेगा और कंपैरेटिवली आप जितना फोर्स शायद जनरेट नहीं करते नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में उससे ज़्यादा जो है आप जनरेट कर जाएंगे। तो साइकोलॉजिकल फैक्टर जो है, मोटिवेशन हो गया, परसेप्शन हो गया, एटीट्यूड्स हो गए, बिलीफ्स हो गए, लर्निंग्स हो गए, इन सबके ऊपर डिपेंड करता है। मगर अगर वो इस तरीके की भावनाएं जनरेट करने में कामयाब हो जाता है तो इस तरीके की भावनाएं जनरेट करने के साथ ही साथ वो आपको आपका जो है बेस्ट से बेस्ट पुश करने के लिए पुश करता है और उसी के नताइज में, उसी के नतीजे में आप कई बार इन साइकोलॉजिकल फैक्टर्स के कारण, भले ही आपके इसके पहले के जो सारे फैक्टर्स हों वो अप टू the mark ना हो, तो भी आप अच्छे से अच्छा जो है परफॉर्म कर जाते हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to end of today's session. इसी के साथ में अपना आज का जो सेशन है उसको अपन लोग समाप्त करते हैं, इस, इसके हम लोग कंक्लूजन पर पहुंचते हैं। नेक्स्ट जो अपना सेशन रहेगा उसमें हम लोग मस्कुलर स्ट्रेंथ से रिलेटेड और भी जो दूसरे पैरामीटर्स हैं उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है, कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, उन सारी चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। मगर वो सारा का सारा डिस्कशन नेक्स्ट सेशन में। आज का जो सेशन है इसको हम लोग यहीं पर कंक्लूड करते हैं। समाप्त करने के पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा। जैसा कि मैंने सेशन शुरू होने के पहले ही कहा था कि Magnet Brains पर आपको 100% एजुकेशन जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। ये जो हाई क्वालिटी एजुकेशन है, ये सारा का सारा जो आपका कंटेंट है ये आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है। अगला सवाल ये उठेगा कि आप ये कंटेंट एक्सेस कैसे कर सकते हैं, तो इसके तीन तरीके हैं। पहला तो आप इसको हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, दूसरा आप इसको हमारी Magnet Brains की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, और तीसरा आप Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके ऊपर भी जो आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। ये सारा का सारा कंटेंट आपके मोबाइल फ़ोन पर, आपके टैबलेट पर, आपके पीसी पर, तीनों पर जो है चल जाएगा। इसको तीनों पर एक्सेस किया जा सकता है। तो इसको जितनी बार चाहें उतनी बार देखें, सब कुछ एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसकी मदद से अपनी प्रिपरेशन को आप जितना हो सके उतना इन्हांस करें। अब हम लोग ये बात भी समझते हैं कि वीडियो आप मैक्स टू मैक्स एक बार, दो बार, तीन बार देख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद आपको नोट्स की ज़रूरत पड़ती है रिवीजन के लिए, आपको हैंड रिटन नोट्स वगैरह चाहिए पड़ते हैं। तो इसके लिए Magnet Brains आपके लिए ये नोट्स बुक्स के फॉर्म में लेकर आता है, हार्ड कॉपी बुक्स के फॉर्म में भी और सॉफ्ट कॉपी या फिर ई बुक्स के फॉर्म में भी। इनके भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, यहाँ से आप इनको भी एक्सेस कर सकते हैं और इनकी मदद से रिवीजन वगैरह अच्छे से अपना कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों के मन में कोई और डाउट हो, कोई और शंका हो, आप अगर किसी और चीज़ का क्लैरिफिकेशन चाहते हो, कोई और अगर आपकी नई डिमांड हो, तो वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप इनकी मदद से भी हमसे जुड़ सकते हैं और इन पर भी जो है आप हमें अपनी सलाह वगैरह दे सकते हैं, आप हमें अपना सुझाव दे सकते हैं, अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं, अपनी नई डिमांड बता सकते हैं, हम लोग उस पर भी जो है रिस्पॉन्ड करेंगे।
And we'll be <coughs> catering your demands and whatever you will be asking for. So जितना हो सके इस पर्टिकुलर वेंचर का फ़ायदा उठाएं, जितना हो सके इस पर्टिकुलर वेंचर से अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करें, दूसरों को भी इसके बारे में बताएं, खुद भी अपना भला करें, दूसरों का भी भला करें और सफलता और उन्नति के रास्ते पर, तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ते रहें। इसी नोट पे I would be calling it the day and I would be concluding the session. अपना ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, हंसते मुस्कुराते रहें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। Thank you.